नमस्ते दोस्तों, Life is a Gift में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम जानेंगे Swami Shraddhanand Saraswati महाराज के बारे में। Swami Shraddhanand Saraswati भारत के शिक्षाविद, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी तथा Arya Samaj के संन्यासी थे, जिन्होंने स्वामी दयानंद सरस्वती की शिक्षाओं का प्रसार किया। वे भारत के उन महान राष्ट्रभक्त सन्यासियों में अग्रणी थे, जिन्होंने अपना जीवन स्वाधीनता, स्वराज्य, शिक्षा तथा वैदिक धर्म के प्रचार प्रसार के लिए समर्पित कर दिया था। स्वामी श्रद्धानंद का जन्म 2 फरवरी सन 1856 को पंजाब प्रांत के जालंधर जिले के तलवान ग्राम में एक कायस्थ परिवार में हुआ था। उनके पिता Lala Nanak Chand East India Company द्वारा शासित यूनाइटेड प्रोविंस में पुलिस अधिकारी थे। उनके बचपन का नाम बृहस्पति और मुंशी राम था, किंतु मुंशी राम सरल होने के कारण अधिक प्रचलित हुआ। पिता का ट्रांसफ़र अलग अलग स्थानों पर होने के कारण उनकी आरंभिक शिक्षा अच्छी प्रकार नहीं हो सकी। लाहौर और जालंधर उनके मुख्य कार्यस्थल रहे। मुंशी राम की बाल्यावस्था एवं किशोर अवस्था अपने पिता के साथ व्यतीत होती रही। इन्होंने बनारस के क्विस कॉलेज, जयनारायण कॉलेज और प्रयाग के म्यो कॉलेज में शिक्षा प्राप्त की थी। वंश परंपरा के अनुसार इनके धर्म, कर्म एवं भक्ति का विशेष प्रभाव था। विश्वनाथ जी के दर्शन किए बिना वे जलपान तक नहीं करते थे। बांदा में ये नियमित रामचरितमानस का पाठ सुनते थे और प्रत्येक आदित्यवार को एक पैर पर खड़े होकर सौ बार हनुमान चालीसा का पाठ करते थे। एक दिन उनके किशोर हृदय को ऐसी ठेस लगी कि इनकी समस्त रूढ़िवादी धार्मिक कट्टरता तिरोहित हो गई। हुआ यह कि काशी के विश्वनाथ के दर्शनार्थ गए तो उन्हें बाहर ही रोक दिया गया, क्योंकि मंदिर में रीवा की महारानी दर्शन कर रही थी। इस प्रकार मूर्ति पूजा से इनको विरक्ति हो गई। ऐसी ही अनेक घटनाओं के कारण मुंशी राम के मन में उथल पुथल मच गई। एक बार Arya Samaj के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती वैदिक धर्म के प्रचारार्थ बरेली पहुँचे। पुलिस अधिकारी नानक चंद अपने पुत्र मुंशीराम को साथ लेकर स्वामी दयानंद का प्रवचन सुनने पहुँचे। युवा अवस्था तक मुंशीराम ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास नहीं करते थे, लेकिन स्वामी दयानंद जी के तर्कों और आशीर्वाद ने मुंशीराम को दृढ़ ईश्वर विश्वासीय तथा वैदिक धर्म का अनन्य भक्त बना दिया। वे एक सफल वकील बने तथा काफ़ी नाम और प्रसिद्धि प्राप्त की। Arya Samaj में वे बहुत ही सक्रिय रहते थे। उनका विवाह श्रीमती शिवा देवी के साथ हुआ था। जब आप पैंतीस वर्ष के थे तभी शिवा देवी स्वर्ग सिधार गई। उस समय उनके दो पुत्र और दो पुत्रियां थीं। सन 1917 में उन्होंने संन्यास धारण कर लिया और स्वामी श्रद्धानंद के नाम से विख्यात हुए। उनका राजनीतिक जीवन रोलेट एक्ट का विरोध करते हुए एक स्वतंत्रता सेनानी के रूप में प्रारंभ हुआ। अच्छी खासी वकालत की कमाई छोड़कर स्वामी जी ने दैनिक विजय नामक समाचार पत्र में छाती पर पिस्तौल नामक क्रांतिकारी लेख लिखे। स्वामी जी महाराज गांधी के सत्याग्रह में से प्रभावित थे।
इतने निर्भीक कि जनसभा करते समय अंग्रेजी फौज व अधिकारियों को वे ऐसा साहसपूर्ण जवाब देते थे कि अंग्रेज भी उनसे डरा करते थे। 1922 में गुरु का बाग सत्याग्रह के समय अमृतसर में एक प्रभावशाली भाषण दिया। हिंदू महासभा उनके विचारों को सुनकर उन्हें प्रभावशाली पद देना चाहती थी, किंतु उन्होंने इसे अस्वीकार कर दिया। Arya Samaj के सिद्धांतों का समर्थक होने के कारण उन्होंने इसका बड़ी तेजी से प्रचार प्रसार किया। वे नरम दल के समर्थक होते हुए भी ब्रिटिश उदारता के समर्थक नहीं थे। आर्य समाजी होने के कारण उन्होंने हरिद्वार में गंगा किनारे गुरुकुल कंगाड़ी की स्थापना कर वैदिक शिक्षा प्रणाली को महत्व दिया। स्वामी श्रद्धानंद के दलितों की भलाई के कार्य को निडर होकर आगे बढ़ाया। साथ ही कांग्रेस के स्वाधीनता आंदोलन का बढ़ चढ़कर नेतृत्व भी किया। कांग्रेस में उन्होंने 1919 से लेकर 1922 तक सक्रिय रूप से महत्वपूर्ण भागीदारी की। 1922 में अंग्रेज सरकार ने उन्हें गिरफ्तार किया, लेकिन उनकी गिरफ्तारी कांग्रेस के नेता होने की वजह से नहीं हुई थी, बल्कि वे सिखों के धार्मिक अधिकारों की रक्षा के लिए सत्याग्रह करते हुए बंदी बनाए गए थे। स्वामी श्रद्धानंद कांग्रेस से अलग होने के बाद भी स्वतंत्रता के लिए कार्य लगातार करते रहे। हिंदू मुस्लिम एकता के लिए स्वामी जी ने जितने कार्य किए, उस वक्त शायद ही किसी ने अपनी जान जोखिम में डालकर किए हो। वे ऐसे महान युगवेत्ता महापुरुष थे जिन्होंने समाज के हर वर्ष में जनचेतना जगाने का कार्य किया। श्रद्धानंद जी सत्य के पालन पर बहुत जोर देते थे। उन्होंने लिखा है, प्यारे भाइयों, आओ दोनों समय नित्य प्रति संध्या करते हुए ईश्वर की प्रार्थना करें और उनकी सत्ता से इस योग्य बनने का यत्न करें कि हमारे मन, वाणी और कर्म सब सत्य ही हो। सर्वदा सत्य का चिंतन करें, वाणी द्वारा सत्य की ही प्रकाशित करें और कमरे में भी सत्य ही पालन करें। लेकिन सत्य और कर्म के मार्ग पर चलने वाले इस महात्मा की एक व्यक्ति ने 23 दिसंबर 1926 को चांदनी चौक दिल्ली में गोली मारकर हत्या कर दी। इस तरह धर्म, देश, संस्कृति, शिक्षा और दलितों का उत्थान करने वाला यह युगधर्मी महापुरुष सदा के लिए अमर हो गया। धन्यवाद।